Welcome to BSc Bihar state exam में आपका स्वागत है। यह वीडियो BSSC inter level का जो वैकेंसी निकला है उसी के लिए आज हम लोग मैथ का Practice Set 6 का डिस्कशन करने वाले हैं। जो खान सर के द्वारा 27 सेट का प्रैक्टिस बुक निकाले गए, उसी प्रैक्टिस बुक में से Practice Set 6 के मैथ के जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनते हैं सारे का इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे। वीडियो शुरू करने के पहले चैनल को Subscribe कर ले, साथ ही बेल बटन को दबा दे ताकि आने वाले प्रत्येक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल सके। साथ ही इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों के बीच यह वीडियो आसानी से पहुंच सके। चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं आज के इंपॉर्टेंट प्रश्नों के साथ। पहला प्रश्न है, यदि जनसंख्या में होने वाली प्रतिशत वृद्धि 5% है और वर्तमान जनसंख्या 16,000 है, 3 वर्ष में जनसंख्या कितनी हो जाएगी? यानी प्रेजेंट जनसंख्या कितना दिया गया है 16,000। कह रहा है कि प्रत्येक वर्ष 5% का वृद्धि होता है। 5% का फ्रैक्शन वैल्यू बात कीजिएगा ये होता है कितना 1/20। कहने का मतलब पहला वर्ष 16,000 रुपया, अगला वर्ष कितना हो जाएगा 20 था तो एक की वृद्धि हो गया यानी 21/20 हो गया। फिर अगला वर्ष कितना होगा 21/20, फिर अगला वर्ष कितना 3 वर्ष का बात कर रहा है यानी 21/20। जब इसको काटिएगा 1 0 2 0 3 0 3 0 से 3 0 कट गया, दो दो चार दो छः, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह यानी दो मरते कट गया। अब कितना होगा 2 मल्टीप्लाई कितना 21 के पावर 3, कितना 21 के पावर 3, 21 का पावर 3 कितना होता है 9261, 9261। इसमें हमको क्या करना है 2 से मल्टीप्लाई करना है। अब देखिए 2 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो यूनिट डिजिट क्या आएगा 2 आएगा। केवल ऑप्शन ए ऐसा है जिसका यूनिट डिजिट क्या है 2 है, यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। जब इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये आ जाएगा 18,522, कितना 18,522। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, 2 की पावर 20 को 3 से विभाजित किए जाने पे कितना शेष बचेगा। जब भी ऐसा प्रश्न है तो देखिए जिससे विभाजित किया जा रहा है 3 से डिवाइड किया जा रहा है, तो देखिए इसको 2 की पावर 20 को हम लोग क्या लिख सकते हैं 3 के 3 माइनस 1 लिख सकते हैं, इसके पावर क्या लिख सकते हैं 20। दो की दो को हम लोग क्या लिख सकते हैं 3 में से 1 जाएगा तो 2 हो जाएगा, यानी यही बात को हमने यहाँ पे लिख दिया 2 की 3 माइनस 1 के पावर 20। इसको अगर हम 3 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, तो देखिए 3 तो कैंसिल हो जाएगा, माइनस वन के पावर 3 यानी 3 को माइनस वन से डिवाइड करेंगे तो माइनस वन आएगा। अब माइनस वन पे पावर कितना है 3, पावर 3 कहने का मतलब माइनस वन पे पावर 3, पावर 20 है, 20 क्या है सम संख्या यानी निगेटिव पे पावर सम संख्या होगा तो पॉजिटिव होगा यानी प्लस वन, इसका क्या होगा रिमाइंडर प्राप्त होगा, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा ऑप्शन ए। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, देखिए root five plus one divide by root five minus one का मान ज्ञात कीजिए। इसको क्या करना है, सिंप्लीफाई करना है। तो क्या दिया गया, root five root five plus one, नीचे क्या दिया गया root five minus one, root five minus one. अब क्या कीजिए, नीचे वाले की कंजुगेट से ऊपर नीचे गुना कर दीजिए। कंजुगेट से गुना करने का मतलब यहाँ रूट फाइव माइनस वन है तो हमको क्या चीज से गुना करेंगे, रूट फाइव प्लस वन से, ठीक है। रूट फाइव प्लस वन ऊपर नीचे भी क्या करते हैं, रूट फाइव प्लस वन से मल्टीप्लाई करते हैं। अब देखिए ऊपर क्या बन गया, ए प्लस बी और ए प्लस बी का होल स्क्वायर यानी रूट फाइव प्लस वन का होल स्क्वायर लिख सकते हैं। नीचे क्या बनेगा, देखिए ए माइनस बी और यहाँ ए प्लस बी यानी A square minus B square यानी रूट फाइव का होल स्क्वायर माइनस कितना वन का होल स्क्वायर। देखिए ऊपर क्या बन गया, ए प्लस बी का होल स्क्वायर तो तोड़िएगा तो ये कितना हो जाएगा, A square plus B square plus two A B, two A की जगह कितना रूट फाइव, अब बी की जगह कितना वन, मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना होगा रूट फाइव ही होगा। नीचे देखिए रूट फाइव का स्क्वायर यानी फाइव और माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा। ऊपर ऐड कीजिएगा तो फाइव एक six, six plus two root five, नीचे कितना आ गया फोर आ गया। जब इसको दो कॉमन लेके काटिएगा तो ऊपर कितना आ जाएगा three plus root five divide by कितना टू, यानी यही इस प्रश्न का करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यदि समीकरण x square minus nineteen x plus eighty eight बराबर जीरो का एक मूल आठ हो तो दूसरा मूल ज्ञात कीजिए। देखिए एक इक्वेशन क्या दिया, क्वाड्रेटिक इक्वेशन दिया गया। क्वाड्रेटिक इक्वेशन यानी x square minus nineteen x plus eighty eight बराबर कितना दिया गया जीरो। हमको क्या पता है मूलों का योग क्या होता है, अल्फा प्लस बीटा बराबर क्या होता है माइनस बी बाई ए, और मूलों का गुणनफल ज्ञात कीजिएगा अल्फा इंटू बीटा, मूलों का गुणनफल ये होता है कितना सी बाई ए। देखिए हमको क्या गया, एक मूल हमको दिया गया, मान लीजिए कि अल्फा का वैल्यू हम इस इक्वेशन का प्रयोग करें, किसका, दूसरे वाला का, अल्फा इंटू बीटा बराबर क्या होता है माई सी बाई ए, सी की जगह कितना एट्टी एट, एट्टी एट और ए का मल्टीपल कितना है यानी एक्स स्क्वायर का मल्टीपल कितना है वन। अल्फा के एक मूल कितना दिया गया आठ, यानी अल्फा की जगह पे हम लोग आठ रखेंगे, ए एट मल्टीप्लाई बीटा बराबर कितना लिख सकते हैं एटी एट बाई वन, यानी एट से ये कैंसिल हो जाएगा, यानी कहने का मतलब बीटा बराबर कितना हो जाएगा इलेवन, यानी दूसरा मूल पूछ रहा है, दूसरा मूल कितना होगा इलेवन होगा, यानी करेक्ट आंसर कौन सा होगा ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा, कौन सा ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, इस क्वेश्चन को सिंप्लीफाई करना है। सिंप्लीफाई कैसे करना है, देखिए क्या दिया गया पॉइंट टू फाइव।
Point two five divide by divide by कितना point zero zero two five multiply कितना दिया गया point zero two five multiply कितना ट्वेंटी फाइव। देखिए ये पॉइंट हटेगा तो ऊपर कितना आ जाएगा चार जीरो आ जाएगा, एक दो तीन चार, और ये वाला पॉइंट हटेगा तो नीचे कितना आ जाएगा दो जीरो, एक पे दो जीरो, और ये वाला पॉइंट हटाएंगे तो भी नीचे कितना आ जाएगा एक पे एक दो तीन जीरो। ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाई कीजिएगा तो देखिए ये चार जीरो है ऊपर, दो दो चार जीरो, नीचे तीन और एक चार जीरो से चार जीरो कैंसिल हो गया, ये ट्वेंटी फाइव से ये ट्वेंटी फाइव कैंसिल हो गया, पाँच से काट देते पचास पच्चीस, पाँच दूना दस, यानी पाँच दूना दस दो मरते पच्चीस में पाँच से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो पचास पच्चीस के पाँच हासिल दो दो और पाँच दूना दस दो बारह, यानी एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस बटा दो को डिवाइड कीजिएगा तो छः दूना बारह, दो दूना चार, दो पच्चीस दस, सिक्स पॉइंट छः दूना बारह, एक दो दूना चार, सिक्स सिक्सटी टू पॉइंट फाइव इसका करेक्ट सिंप्लीफिकेशन होगा, यानी ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन डी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, चक्रवृद्धि ब्याज की द, की चक्रवृद्धि ब्याज पर दी गई एक राशि पांच वर्ष में स्वयं का दो गुना हो जाता है, कितने वर्ष में वह स्वयं का सोलह गुना होगा? कोई धनराशि एक है, पांच वर्ष में कितना, फाइव ईयर में कितना हो जाता है तो दो गुना हो जाता है। पूछ रहा है वह कितने वर्ष में स्वयं का सोलह गुना, यह जो दो है सोलह बन रहा है कब? अब देखिए दो को सोलह हम कितना लिख सकते हैं, दो के पावर कितना सोलह होता है तो दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, दो के पावर तीन रखेंगे तो कितना हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा। दो के पावर कितना फोर रखेंगे ना, दो दूना चार, चार दूना आठ, आठ दूना सोलह, यानी दो की पावर चार रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा सिक्सटीन हो जाएगा। अब क्या कीजिए, यह जो चार पावर रखे इसके टाइम से मल्टीप्लाई कर दीजिए। पहले टाइम पाँच वर्ष ले रहा था तो अब टाइम कितना होगा फाइव गुने फोर, यानी पाँच को बीस वर्ष, यानी कोई धनराशि बीस वर्ष में स्वयं का सोलह गुना हो जाएगा। कौन सा इंटरेस्ट है? कंपाउंड इंटरेस्ट है। क्लियर है, यानी ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? Option C. नेक्स्ट, एक वस्तु 250 में खरीदी जाती है, 10% लाभ प्राप्त करने के लिए इसका विक्रय मूल्य कितना होना चाहिए? देखिए 250 में खरीदा गया, 10% प्रॉफिट कमाने के लिए उसको बेचना पड़ेगा कितना, 110 बटा सौ में। जब इसको काटिएगा तो एक जीरो से एक जीरो, नीचे जीरो से जीरो कैंसिल। जब 25 में 111 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो पाँच, पाँच या दो सात, ये आ जाएगा तो 275 इसका करेक्ट विक्रय मूल्य प्राप्त हो जाएगा। यानी ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? Option C. नेक्स्ट, 110 मीटर लंबी एक रेलगाड़ी 90 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से चल रही है, उसे 180 मीटर लंबे एक पुल को पार करने में कितना समय लेगा? देखिए एक रेलगाड़ी है और एक पुल है, ये जो ट्रेन है ये क्या है, ट्रेन है, और उसको क्या करना है, एक पुल को पार करना है। तो पुल को पार करने के लिए ट्रेन को अपनी लंबाई साथ में उस पुल की लंबाई भी पार करना पड़ता है, यानी टोटल डिस्टेंस उसको कितना तय करना पड़ेगा, 110 मीटर तो उसको अपनी लंबाई है, प्लस 180 मीटर उस पुल की लंबाई है, ठीक है। समय बराबर कितना होता है, समय टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। टाइम बराबर क्या होता है, डिस्टेंस, डिस्टेंस अपॉन क्या होता है, स्पीड होता है। तो टोटल डिस्टेंस कितना हो गया, 110 प्लस 180, स्पीड कितना है 90। यहाँ दिया गया मीटर में, ये दिया गया किलोमीटर प्रति घंटा में, इसको मीटर पर सेकंड में बदलेंगे। देखिए किलोमीटर प्रति घंटा ये बड़ा है तो इसमें क्या कीजिए, छोटा पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये क्या चीज कन्वर्ट हो जाएगा मीटर पर सेकंड में। अगर कभी मीटर पर सेकंड दिया हुआ रहता तो उसको अठारह बटा पाँच से मल्टीप्लाई करते। अब यहाँ हमने क्या किया, पाँच बटा अठारह से मल्टीप्लाई कर देंगे, अठारह पच्चीस नब्बे, पाँच मारते कैंसिल हो जाएगा। अब देखिए ऊपर कितना हो जाएगा जीरो, आठ एक नौ, दो एक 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 दो, दो सौ नब्बे बटा कितना ट्वेंटी फाइव, दो सौ नब्बे को पच्चीस से डिवाइड कीजिएगा तो एक मरते लगाएंगे, पाँच चार नौ चालीस बच रहा है तो पच्चीस दूना पचास ज़्यादा हो जाएगा, इलेवन मरते इलेवन। अब कितना बचेगा, ये बचेगा अब सिक्स मरते कैंसिल हो जाएगा, यानी इलेवन पॉइंट सिक्स सेकेंड में वह संख्या क्या करेगा, पूर्ण रूपेण ट्रेन पार कर जाएगा। यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, अगला क्वेश्चन कह रहा है राम 8 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से एक्स से वाई तक जाता है और 12 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से वाई से एक्स तक वापस लौट आता है। राम की औसत चाल ज्ञात की। देखिए यहां से यहां तक जा, जा रहा है, ये बिंदु एक्स है और ये बिंदु वाई है। जब कोई व्यक्ति एक्स स्पीड से जाता है, जब कोई व्यक्ति ए स्पीड से एक किलोमीटर प्रति घंटा से यहां से वाई तक गया और वापस कितना बी किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से अगर वापस आ गया तो एवरेज स्पीड क्या होता है, एवरेज, एवरेज स्पीड का अगर बात किया जाए तो यहाँ पे एवरेज स्पीड बनता है two A V divide by A plus B, two A B divide by A plus B. ठीक उसी इक्वेशन को यहाँ पे प्रयोग करना है। यहाँ देखिए ये जा कितना रहा है 8 किलोमीटर प्रति घंटा के स्पीड से, यानी एवरेज स्पीड पूछ रहा है, एवरेज, एवरेज स्पीड पूछ रहा है। तो एवरेज स्पीड हम लोग क्या निकाल सकते हैं, जाता कितना है दो मल्टीप्लाई आठ किलोमीटर प्रति घंटा से जा रहा है और वापस कितना बारह किलोमीटर प्रति घंटा से आ रहा है, डिवाइड बाई दोनों का सम बारह और आठ कितना हो जाएगा बीस। अब देखिए दो से दो कैंसिल, बारह अठे छियानवे, ninety six, ninety six by ten यानी नाइन पॉइंट सिक्स किलोमीटर प्रति घंटा उसका क्या है एवरेज स्पीड है। यानी ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब है। क्लियर है। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन करा है, एक व्यक्ति को बिग मार्ट से चीनी 10% छूट पर मिली, जिसके फलस्वरूप उसने 225 में 25 किलोग्राम चीनी अधिक खरीदा। छूट के पश्चात और छूट के पूर्व चीनी का प्रति केजी ग्राम मूल्य ज्ञात कीजिए। देखिए 10% का फ्रैक्शन वैल्यू ज्ञात कीजिएगा तो 10% का फ्रैक्शन वैल्यू होता है एक बटा दस, एक बटा दस। देखिए पहले चीनी का प्राइस देखिए ये हमने मान रहा है, पहले चीनी का प्राइस देखिए, प्राइस कितना था, दस रुपया था। अब क्या हुआ, दस परसेंट का कमी, अब प्राइस कितना हो गया, नौ रुपया। पहले क्या करता था, दो सौ पच्चीस रुपया का सामान आर्टिकल कितना खरीदता था, आर्टिकल का बात किया जाए तो दो सौ पच्चीस रुपया का ही सामान खरीदता था, यानी दस रुपए के हिसाब से दो सौ पच्चीस रुपया में कितना केजी सामान कर देगा। तो हमने क्या किया, दो सौ पच्चीस को दस से डिवाइड कर दिया, तो हमने पता चला कि दस रुपया के हिसाब से उसने दो ट्वेंटी टू पॉइंट फाइव के जी सामान खरीदा, ठीक। लेकिन अब क्या हुआ, प्राइस घट के नौ रुपया हो गया। नौ रुपया के हिसाब से दो सौ पच्चीस रुपया में उसने कितना सामान खरीदा, तो नौ से डिवाइड कर देंगे तो नौ दूना अठारह, अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस चार, नौ पचे पैंतालीस, नौ पचे पैंतालीस, यानी अब कितना खरीद रहा है, पच्चीस के जी सामान खरीद रहा है। कह क्या रहा है, पहले की तुलना में अब कितना ज्यादा खरीद रहा है। आप देखिएगा कि पहले की तुलना में यह पॉइंट फाइव यानी पॉइंट फाइव ये हो जाएगा टू पॉइंट फाइव के जी एक्स्ट्रा खरीद रहा है। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा है कि टू पॉइंट फाइव के जी नहीं, ट्वेंटी फाइव के जी एक्स्ट्रा खरीद रहा है, यानी टू पॉइंट फाइव के जी का वैल्यू कितना दिया गया, ट्वेंटी फाइव। टू पॉइंट फाइव के जी का वैल्यू कितना दिया गया, ट्वेंटी फाइव, यानी ट्वेंटी फाइव से इसको काटिएगा तो ये कितना आ जाएगा, दस, यानी एक के जी का वैल्यू कितना हो गया, दस, एक के जी का वैल्यू हो गया दस, एक यूनिट का वैल्यू कितना हो गया, दस के जी, यानी दो सौ पच्चीस के जी का कहने का मतलब कितना हो गया, दो सौ पच्चीस कहने का मतलब हो गया आर्टिकल उसने कितना खरीद रहा था, यानी इससे दस से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा दो सौ पच्चीस के जी पहले आर्टिकल खरीद रहा था, अब क्या दो सौ पचास के जी अब आर्टिकल खरीदता है, कितना, दो सौ पचास के जी। अब देखिए इस क्वेश्चन को फिर से एक और इक्वेशन देख लीजिए। अब यहाँ पे आर्टिकल का एक्चुअल आर्टिकल प्राप्त हो गया, क्या अब हम पहले प्राइस देखना है, प्राइस, और यहाँ क्या है आर्टिकल, आर्टिकल पहले अब एक्चुअल आर्टिकल कितना हो गया दो सौ पच्चीस, कितना दो सौ पच्चीस। अब अब वर्तमान में एक्चुअल आर्टिकल कितना हो गया दो सौ पचास, दो सौ पच्चीस रुपया। पहले मेरे पास पैसा कितना था, दो सौ पच्चीस रुपया ही था। दो सौ पच्चीस रुपया का दो सौ पच्चीस के जी सामान हमने दो सौ पच्चीस रुपया में खरीदा, कितना दो सौ पच्चीस रुपया में, रुपया से भाग दे दिए, यानी दो सौ पच्चीस रुपया में, दो सौ पच्चीस रुपया में हमने क्या खरीदा, दो सौ पच्चीस के जी सामान खरीदे। कहने का मतलब हो गया दो सौ पच्चीस रुपया में, दो सौ पच्चीस रुपया में हमने कितना दो सौ पच्चीस के जी सामान खरीदा, यानी ये सामान कितना हो गया एक रुपये पर केजी के हिसाब से सामान बिक रहा था, कितना एक रुपया पर केजी के हिसाब से पहले प्राइस था, अब प्राइस क्या हो गया दस परसेंट का कमी हो गया। पहले प्राइस एक यूनिट था, अब दस परसेंट का कमी, तो अब इसका नब्बे परसेंट निकालेंगे, एक का नब्बे परसेंट कितना हो गया नब्बे पैसा, यानी पहले एक रुपया प्राइस था, अब कितना प्राइस हो गया नब्बे पैसा, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा ऑप्शन डी, यानी वर्तमान प्राइस नब्बे पैसा, अब पहले कितना था एक रुपया। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए।
अगला क्वेश्चन क्या कर रहा है, सिंप्लीफिकेशन का क्वेश्चन है, point five divide by point seven one का भागफल ज्ञात कीजिए, यानी इसका एक्चुअल वैल्यू ज्ञात करना है। देखिए पॉइंट फाइव को हमको क्या करना है, पॉइंट सेवन वन से डिवाइड करना है। ये पॉइंट हटेगा तो नीचे आ जाएगा दस और ये वाला पॉइंट हटेगा तो ऊपर चला जाएगा कितना सौ। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल, यानी ऊपर कितना हो जाएगा पचास, पचास को सेवेंटी वन से डिवाइड करेंगे नहीं कटेगा, एक पॉइंट देखिए जीरो बैठाएंगे, सात सत्ते उनचास, सात मरते लगाएंगे तो फोर्टी नाइन आ जाएगा, यानी सेवन फोर्टी नाइन। ये घटाइएगा तो सात तीन दस कैंसिल हो गया, यानी ये कैंसिल हो गया। अब देखिए तीन नहीं कटेगा, एक जीरो उतारेंगे, यहाँ जीरो देखिए एक और जीरो उतार देते। अब देखिए अब कितना मरते लगा सकते, सात छक बयालीस, छः मरते बयालीस, सात छक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, यानी चार मरते लगाएंगे तो कितना हो जाएगा सात छक अट्ठाईस, टू एट फोर, यानी लगभग कितना पॉइंट सेवन जीरो फोर इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, ऑप्शन डी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प इसके मान को दर्शाता है, इसको सिंप्लीफाई करना। यहाँ क्या दिया गया, A square minus B square, तो A square minus B square की जगह पे हम लोग लिख सकते हैं A plus B into A minus B. A square के जगह पे कितना दिया गया है, वन नाइन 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 का whole square minus nine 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 का होल स्क्वायर। इसकी जगह पे हम लिख सकते हैं वन नाइन नाइन प्लस कितना नाइन नाइन नाइन, मल्टीप्लाई कितना करना है one nine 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 minus nine nine nine. जब इसको मल्टीप्लाई कीजिएगा तो ये देखिए नौ दूना अठारह के आठ हासिल एक, नौ दूना अठारह एक उन्नीस के नौ हासिल एक, नौ दूना अठारह एक उन्नीस के नौ हासिल एक, एक एक दो। ठीक है, इसमें हमको कितना वन ट्रिपल जीरो से मल्टीप्लाई करना है, तो करेक्ट आंसर होगा two nine nine eight triple zero, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन बी। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, देखिए कंटिन्यूटेड फ्रैक्शन को सरल करने पर प्राप्त मान ज्ञात कीजिए। ये क्या है, इसको लैडर प्रश्न कहते हैं। कौन सा प्रश्न, लैडर। लैडर के प्रश्न को कैसे हॉल करेंगे ये देखिए, यहाँ क्या दिया गया है, सबसे नीचे से सॉल्व करेंगे, इस इक्वेशन तक, यहाँ तक सॉल्व करेंगे, कहाँ तक, इसको छोड़ देते, ये वाला लाइन छोड़ देते, इसके नीचे जो है ये लैडर बन रहा है अच्छा से, इसको सॉल्व करेंगे। देखिए इसको सॉल्व कैसे करेंगे ये देख लेते हैं। इस बात को हम लोग लिख सकते हैं वन फोर, ठीक है। यहाँ देखिए जो पहले प्लस में दिया गया इसके ऊपर वन रखेंगे, उसके बाद प्लस थ्री दिया गया, ठीक, उसके बाद कितना दिया गया दो। अब देखिए क्या करना है इसको, आपको इसको कैसे सॉल्व करना है ये देखिए, इस वन को फोर से मल्टीप्लाई कीजिए, तो वन को फोर से मल्टीप्लाई करेंगे, जो रिजल्ट आएगा उसमें इसको ऐड कर देंगे। क्या करेंगे, इसको ऐड कर देंगे। चार एकम चार, चार में एक जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा पाँच। अब देखिए आगे क्या करना है, इस तीन को पाँच से मल्टीप्लाई करना है, तो पाँच तीन पंद्रह, पंद्रह में क्या करना है, इस चार को ऐड कर देना है, तो पंद्रह चार कितना हो जाएगा पंद्रह, पाँच पंद्रह, पंद्रह चार कितना हो जाएगा उन्नीस, ठीक है। अब देखिए आगे क्या करना है, इस दो को नौ से उन्नीस से मल्टीप्लाई करना है, जो रिजल्ट आएगा उसमें पाँच को ऐड कर देना है। उन्नीस दूना अड़तीस, अड़तीस और पाँच कितना हो जाएगा अड़तीस और पाँच तैंतालीस, फोर्टी थ्री। यानी इस टोटल यहाँ से यहाँ तक के लैडर का रिजल्ट कितना आ गया, तो ये रिजल्ट आ गया आपको कितना फोर्टी, ये रिजल्ट आ गया आपको फोर्टी थ्री बाई नाइनटीन, कितना फोर्टी थ्री बाई नाइनटीन। अब इक्वेशन में क्या कर रहा है, सबसे ऊपर में क्या कर रहा है, वन डिवाइड बाय कितना, इस लैडर, लैडर का वैल्यू कितना आ गया फोर्टी थ्री बाई नाइनटीन। इस बात को हम लोग क्या लिख सकते हैं, नाइनटीन तीसरे स्थान पे ऊपर चला जाएगा, नाइनटीन बाई फोर्टी थ्री इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा, ऑप्शन ए इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट, तीन घंटियां एक साथ बजना प्रारंभ करती है, उनमें से प्रत्येक 2.5, 0.25 सेकेंड पे, दूसरा कितना होता है 0.1 सेकेंड पे, और तीसरा क्या करता है 0.125 सेकेंड के बाद बजती है। तो कितने सेकेंड के बाद पुनः एक साथ बजेगी। तो सबसे पहले क्या कीजिए, इन सभी का एलसीएम ले लीजिए। क्या कीजिए, इन सभी का एलसीएम ले लेंगे। एलसीएम लेंगे तो एलसीएम लेने के बाद जो रिजल्ट आएगा वही इस प्रश्न का करेक्ट। देखिए इसको कैसे लैडर, ये क्वेश्चन क्या है, इसको सिंप्लीफाई करना है तो एलसीएम लेने के लिए यहाँ पे तीन डिजिट है तो सबको तीन डिजिट में बदल देते हैं, पॉइंट टू फाइव जीरो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, पॉइंट वन ट्रिपल जीरो लिख सकते, double zero, point one two five. अब इन तीनों का एलसीएम लेंगे तो ये एलसीएम आपको कितना आ जाएगा, एक दो सौ पचास, सौ और एक सौ पच्चीस का एलसीएम लीजिएगा तो ये आ जाएगा फाइव हंड्रेड। कितना, फाइव हंड्रेड, फाइव हंड्रेड एलसीएम आ जाएगा। और यहाँ क्या करा है, तीन अंक के बाद पॉइंट है तो एक दो तीन यानी पॉइंट फाइव हंड्रेड इसका एलसीएम आ जाएगा। यानी वह संख्या क्या होगा, पॉइंट फाइव होगा, जो इतना सेकेंड के बाद घड़ी क्या होगा, पुनः रिपीट होगा। यानी correct answer option A. Next, Ram और श्याम एक साथ मिलकर किसी काम को छह दिन में पूरा कर सकते हैं। राम और श्याम अगर एक साथ मिलता है तो कोई काम को कितना छह दिन में करता है। क्या कर रहा है, श्याम उसी काम को अकेला आठ दिन में, श्याम अगर अकेला करेगा तो उस काम को आठ दिन में कर लेगा। राम अकेला उस कार्य को पूरा करने में कितना समय लेगा। देखिए छः और आठ का एलसीएम लीजिएगा तो ये एलसीएम कितना आ जाएगा, छः चार की चौबीस, आठ तीन चौबीस, ट्वेंटी फोर। यानी श्याम अकेला उस काम को कितना तीन दिन में करेगा, राम और श्याम मिलकर करेगा तो एक दिन में छः चार के चौबीस, अटकन सोलह, आठ तीन चौबीस, एक दिन में तीन काम, छः चार के चौबीस, एक दिन में चार काम करेगा। कितना, राम और श्याम एक दिन में चार काम करता है, श्याम अकेला एक दिन में तीन काम करता है। श्याम अकेला एक दिन में तीन काम करेगा और दोनों मिलके राम और चार, तो राम अकेला एक दिन में कितना काम करेगा, एक काम। टोटल काम कितना है, ट्वेंटी फोर। पूछ क्या रहा है, राम अकेला उस काम को कितना दिन में कर लेगा, तो टोटल काम है ट्वेंटी फोर। राम एक दिन में एक काम करता है तो टोटल काम को ट्वेंटी फोर डे में कंप्लीट करेगा। यानी correct answer option C. Next.
निम्नलिखित को हल कीजिए, ये सिंप्लीफाई क्वेश्चन का, यानी क्या करें 240 डिवाइड बाई कितना 8 मल्टीप्लाई कितना 512, 512 को क्या करना है 4 से डिवाइड करना है। अब देखिए 8 से काटिएगा, आठ त्रि चौबीस, तीन मरते यानी तीस, थर्टी मल्टीप्लाई, ये देखिए 4 से काटिएगा तो एक मरते, चार दूना आठ, नौ दस ग्यारह, तीन आठ चक बत्तीस, एक सौ अट्ठाईस, यानी तीस को एक सौ अट्ठाईस से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो जीरो, आठ तीन चौबीस के चार हासिल दो, तीन दूना छः दो आठ, यानी थ्री एट फोर जीरो इसका करेक्ट आंसर होगा। कौन सा? Option A. नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, नरेंद्र के वेतन का दो बटा पांचवा हिस्सा अमित के वेतन के बराबर है। देखिए नरेंद्र के वेतन का, नरेंद्र के वेतन का दो बटा पांचवा हिस्सा किसके बराबर है? अमित के वेतन के बराबर है, यानी नरेंद्र बटा अमित हम लोग लिख सकते हैं कितना फाइव बाई टू। ठीक, आगे क्या कर रहा है, आगे कह रहा है कि अमित के वेतन का सात बटा नौ हिस्सा, अमित के वेतन का सात बटा नौ हिस्सा किसके? अरुण के वेतन के बराबर है, अरुण के वेतन के बराबर है। तो अमित बटा अरुण हम लोग क्या लिख सकते हैं, अमित बटा अरुण लिख सकते हैं कितना, ये लिख सकते हैं नाइन बाई सेवन। एक सिंपल रेशियो में अगर कन्वर्ट कीजिएगा तो लिख सकते हैं अमित, अमित सबसे पहले लिखिए क्या, यहाँ पे लिखिए नरेंद्र, नरेंद्र अमित और क्या है अरुण। ठीक है, तो नरेंद्र और अमित का दिया गया है फाइव रेशियो टू और देखिए अमित और अरुण का दिया गया कितना नाइन रेशियो सेवन। अब देखिए कोई इक्वेशन या तो ऑप्शन के सहारा सॉल्व कर लीजिए या इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए, या तो सिंप्लीफाई कर लीजिए। अब देखिए हम ऑप्शन को लेते हैं 450 और 140 को जब रेशियो कन्वर्ट कीजिएगा तो जीरो से जीरो कैंसिल। अब देखिए पाँच ये नहीं कटेगा, यानी ये रेशियो पाँच और दो का नहीं बनेगा। अब देखिए इन दोनों को ये जीरो से जीरो कैंसिल, नौ से काट दिया, नौ दूना अठारह, नौ पचे पैंतालीस, पाँच मरते, यानी चार सौ पचास रेशियो एक सौ अस्सी रेशियो एक सौ चालीस दिया गया। तो देखिए इन दोनों का जब सॉल्व करेंगे तो ये रेशियो जीरो से जीरो कैंसिल, नौ दूना अठारह, नौ पचे पैंतालीस, दो पाँच रेशियो दो बन रहा है, ये सिंप्लीफाई कर रहा है। अब देखिए 180 और 140 का रेशियो कन्वर्ट करेंगे, ये जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा। देखिए दो से काट देंगे, दो सौ चौदह, दो नौ अठारह, नौ रेशियो सेवन ये बन रहा है, यानी दोनों इक्वेशन सोलो फॉलो कर रहा है, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? Option B. अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते तो इसको सिंप्लीफाई कर सकते हैं। देखिए सात दूना चौदह, नौ दूना अठारह, नौ पचे पैंतालीस, फोर्टी फाइव, जब इनको ऐड कीजिएगा तो ये कितना हो जाएगा, देखिए आठ दो दस, दस आठ दो दस, दस तीन तेरह, तेरह चार सत्रह के साथ हासिल एक, एक चार एक पाँच, पाँच एक छः, छः एक सात, सेवेंटी सेवन, सात सौ सतहत्तर यूनिट का वैल्यू कितना दिया गया सात सौ सत्तर, यानी एक यूनिट का वैल्यू कितना दिया गया दस। हमसे पूछ रहा है सब, यानी पैंतालीस यानी चार सौ पचास, ये हो जाएगा एक सौ अस्सी और ये कितना हो जाएगा एक सौ चालीस, यानी simplify ratio correct answer option B. Clear है। नेक्स्ट, जया और हेमंत एक अपार्टमेंट की सफाई तीस दिन में कर सकते हैं। देखिए जया और हेमंत मिलके एक अपार्टमेंट की सफाई कितना दिन में, तीस दिन में कर सकता है। ठीक, आगे क्या कर रहा है, इसी कार को हेमा और सुषमा, हेमा और सुषमा मिलके कितना दिन में, चालीस दिन में। ठीक, और जया और सुषमा, जया और सुषमा को मिलाया जाए तो यह काम को कितना साठ दिन में कंप्लीट कर लेते हैं। जब इन तीनों का एलसीएम लीजिएगा तो ये एलसीएम कितना आ जाएगा, छः दूना बारह, एक सौ बीस आ जाएगा, तीन चौका बारह, चार चार एक सौ बीस आ रहा है यहाँ पे, चार तीन बारह तीन, और देखिए छः दूना बारह दो, यानी कहने का मतलब ये कितना आ गया चार तीन सात आठ एक नौ, नौ यूनिट किसके बराबर है, two J plus S plus H, J S H के बराबर है, यानी वन जे एस एच का वैल्यू कितना आ जाएगा nine by two, nine by two. अब क्या कर रहा है, तीनों मिलके उस काम को कितना दिन में करेंगे, टोटल काम कितना है, टोटल काम 120 है, टोटल वर्क 120 है, और यह तीनों मिलके एक दिन में कितना नौ बटा दो काम करता है, तो पूरा काम को कितना नौ बटा दो से डिवाइड कर देंगे, बारह दूना चौबीस, दो सौ चालीस, दो सौ चालीस को नौ से डिवाइड कीजिएगा तो ये कितना आ जाएगा, नौ दूना अठारह, अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, छः नौ छः चौवन, यानी छः यानी चौवन पचपन यानी दो, यानी छब्बीस पूर्णांक दो बटा, देखिए सबसे पहले क्या कीजिए, इसको क्या कीजिए और सिंप्लीफाई हो सकता है, तीन से कट जाएगा, तीन से काट देते तीन ताई नौ, तीन से काट जाएगा आठ तीन चौबीस यानी अस्सी, यानी अस्सी बटा तीन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, तीन दूना छः, सात एक आठ दो, तीन चार नौ, अस्सी बटा तीन को हम लोग क्या लिख सकते हैं, ट्वेंटी सिक्स पूर्णांक two by three, twenty six पूर्णांक टू बाई थ्री, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन सी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा, ऑप्शन सी। नेक्स्ट, एक कस्बे की जनसंख्या दस हजार है, यदि पुरुष जनसंख्या में पाँच परसेंट और महिला जनसंख्या में दस परसेंट की वृद्धि होती है तो जनसंख्या इतना हो जाता है। देखिए पहले दस हजार था, ठीक, ओवरऑल वृद्धि कितना हो गया दस हजार आठ सौ का, कितना दस हजार आठ सौ का। कहने का मतलब पहले सौ यूनिट था, अब आठ यूनिट का वृद्धि हो गया, यानी आठ परसेंट का वृद्धि हो गया, क्या ओवरऑल वृद्धि। और यहाँ क्या कह रहा है, मेल यानी पुरुष की जनसंख्या में पाँच परसेंट का वृद्धि हो रहा है और फीमेल यानी महिला की जनसंख्या में दस परसेंट का। ओवरऑल देखिएगा तो आठ परसेंट का। जब इसको ये लीजिएगा एलिगेशन, तो ये हो जाएगा आठ दो दस दो पाँच तीन आठ तीन दो रेशियो तीन, यानी कहने का मतलब मेल कितना है दो और फीमेल कितना है तीन। पूछ रहा है कस्बे में महिलाओं की वर्तमान संख्या कितना है, फीमेल का कितना है तीन यूनिट, जो संख्या तीन से कट जाएगा वही इसका करेक्ट आंसर होगा, यानी ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन बी। आप इसको ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, देखिए तीन दो पाँच, पाँच यूनिट का वैल्यू कितना दिया गया है दस हजार, ठीक, तो एक यूनिट का वैल्यू कितना हो जाएगा दो हजार। हमसे पूछ रहा है तीन यूनिट का वैल्यू तीन दूना छः, छः हजार, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट अगला प्रश्न देखिए, वह संख्या ज्ञात कीजिए जिसका चार बटा पाँच भाग उसके तीन बटा चार भाग से चार अधिक है। कोई संख्या एन है, उसका हमने क्या किया चार बटा पाँच निकाला, वह संख्या उसके वही संख्या एन के तीन बटा चार भाग से कितना चार अधिक है, इसमें चार को ऐड करेंगे तब बराबर आ जाएगा, यानी कहने का मतलब four n by five minus कितना three n by four equal to कितना है फोर। जब इसको सॉल्व किया चार चौके सोलह, पाँच पंद्रह, सोलह में से पंद्रह जाएगा तो एक, यानी एन बटा कितना हो जाएगा बीस, एन बटा बीस का वैल्यू कितना जाएगा फोर, यानी एन बराबर कितना हो जाएगा अस्सी, यानी वह संख्या कितना था एट्टी, यानी करेक्ट आंसर ऑप्शन बी इस प्रश्न का करेक्ट जवाब होगा। कौन सा? ऑप्शन बी। क्लियर है। चलिए thank you for watching this video. ऐसे ही वीडियो पाने के लिए अपने channel B S C Bihar state exam को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल बटन को दबा दे और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि लोगों के बीच यह वीडियो आसानी से पहुंच सके। Thank you once again.